हेलो दोस्तों, गुड इवनिंग टू ऑल। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके प्यारे से चैनल bihar adda247 पे। मैं दीपांक आप सभी का स्वागत करता हूं। एक बार जल्दी से जितने भी हमारे स्टूडेंट्स हैं एक बार आ जाएंगे और सेशन आपकी शुरुआत हो चुकी है। ये आपका मॉक टेस्ट हो जाता है डेली, ये मॉक टेस्ट छः से सात होता है Science का। इसके अलावा सात से आठ आपका रीजनिंग और आठ से नौ आपका मैथ्स का होगा। ठीक है, चलिए तो स्टार्ट करते हैं। और ये आपका विनायक बैच है थ्री पॉइंट ओ, जो कि आपका तैयारी चल रहा है बेहतरीन तरीके से आपका इक्कीस जो है नवंबर से। तो जो भी स्टूडेंट अभी ज्वाइन करना चाहता है जरूर ज्वाइन कर सकता है, क्योंकि अभी लगभग इसमें तीन तीन क्लासेस मैक्सिमम तीन से चार क्लासेस मेरी मिली हैं। और अगर आप ज्वाइन करेंगे तो जरूर वाई एट थ्री एट का कूपन कोड लगा सकते हैं। बाकी आपका ये आपका बुकलेट हो जाता है, मॉक टेस्ट हो जाता है, इसके बारे में भी हम दोनों लोग सब लोग मिलकर बात करेंगे अच्छे से, है ना। तो भैया आपका आता है पहला सवाल पे, और आराम से, बिल्कुल ऐसा नहीं है कि जल्दबाजी में चीज़ों को किया जाएगा, एकदम रिलैक्स होकर बिल्कुल आराम से जवाब देने की कोशिश करेगा। ठीक है, आ, बिल्कुल आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आ, मेरा हिस्ट्री का क्लास नहीं होता है, आ, आपको अगर हिस्ट्री पढ़नी है तो आपकी क्लासेस वैसे जितेंद्र सर पढ़ाते हैं आप सभी लोगों को, पाँच से छः मॉक टेस्ट है और बाकी विनायक बैच में आपकी क्लासेस हो रही हैं, उसके बारे में भी बात होगी, समझे। चलिए तो आ जाइए। गुड इवनिंग सभी को, राम राम भैया सभी को, जो है हरे कृष्णा हरे राधे, है ना। चलिए राधे कृष्ण, ठीक है ठीक है, स्वागत है सभी का जी। गुड इवनिंग। बिल्कुल आ, आ, क्या नाम है, अमृता सिंह जी, ठीक है। बाकी सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत। अजहर जी आपका भी बहुत बहुत स्वागत है मेरे दोस्त, ठीक है। चलिए देखिए क्वेश्चंस को देखिएगा। आप कह रहे थे सर थोड़ा सा लेवल बढ़ाइए, अब लेवल जबरदस्ती अगर किसी चीज़ को किया जाए तो वो हमारे लिए ही नुकसानदायक होता है, है ना। तो इसलिए लेवल उतना ही रखना है जितना आपके पेपर का है, उतना ही हम लेके चलेंगे। बताइए कि इसका संबंध पेड़ की वृद्धि विशेषताओं, विशेष रूप से वृद्धि वलयों के विश्लेषण द्वारा अतीत की जलवायु और जलवायु घटनाओं के रिकॉर्ड बनाने से है। यानी a concern with the creating records of past climate and climate events by analysing analysing the tree growth characteristic, specially growth rings. अब ग्रोथ रिंग को अगर बढ़ाना है, ठीक है, तो यहां पे ऑप्शन में क्या हो सकता था? या जै जैव जलवायु विज्ञान होगा, या फिर आपका ऐतिहासिक जलवायु विज्ञान होगा, या फिर भू जलवायु विज्ञान होगा, या फिर द्रुम जलवायु विज्ञान होगा। यानी ऑप्शन नंबर ए बायोक्लाइमेटोलॉजी होगा, हिस्टो हिस्टोरिकल क्लाइमेटोलॉजी होगा, या जियो क्लाइमेटोलॉजी होगा, या फिर ड्रम क्लाइमेटोलॉजी होगा। अब इस क्वेश्चन को जरा एक बार आराम से आप अपने अनुसार बताइए, बाकी हम आपको इसका जवाब जरूर देंगे जी। ऑप्शन नंबर बी यहां पे आ, बिल्कुल सही आ रहा, तुक्का लगाया है सर जी, बी आना चाहिए। तो तुक्का में अगर बी आप आ रहा है तो बिल्कुल आपका तुक्का भी एक तरीके से गलत मान लिया गया है इस बार, क्योंकि सवाल का जवाब बी हो ही नहीं सकता है, सवाल का जवाब डी हो जाएगा। आप कह रहे थे सर लेबल, तो लीजिए सर ऑप्शन नंबर डी, किसी का भी जवाब डी नहीं आया अभी तक, यानी सभी का जवाब बिल्कुल गलत है, बिल्कुल गलत है। ऑप्शन नंबर ड्रम करके एक विद्यार्थी आ रहा है, केवल ऑप्शन नंबर डी यहां पे सवाल का जवाब सही होगा, ठीक है।
क्लियर है। अब बात आती है सर थोड़ा सा एक बार में हमें बायोक्लाइमेटोलॉजी बता दीजिए, क्योंकि यह क्वेश्चन बार बार आपके एसएससी के कैटेगरी मैंने देखा कि एग्जाम में पूछा हुआ था बायोक्लाइमेटोलॉजी के बारे में। भाई बायोक्लाइमेट, क्लाइमेट का मतलब तो आप समझ ही जा रहे होंगे कि मौसम से संबंधित है, मौसम से संबंधित है, है ना। तो जो जलवायु यानी मौसम और जो आपके जीव होते हैं, जितने भी जीव जंतु होते हैं, जितने भी आपके ऑर्गेनिज्म होते हैं, उन जीवों का संबंध एक मौसम के अनुसार है ना, मौसम से जब जीव का संबंध हो जाता है तो वो आपका बायोक्लाइमेटोलॉजी में आता है। जैसे कि ठंड में आपको देखा कि सांप गायब हो गया, गर्मी में सांप जो है बिल से बाहर आया फिर देह दिखने लग गया, मेंढक गायब हो जाता है ठंड में, फिर गर्मी और बरसात में दिखना शुरू हो जाता है। तो उस प्रकार यहां पर आपका बायोक्लाइमेटोलॉजी, जो जीव जंतु आपके मौसम के अनुसार संबंधित बना रहे हैं, संबंध बना रहे हैं, ठीक है, उनका अध्ययन जब हम करते हैं तो उन्हें बायोक्लाइमेटोलॉजी कहा जाता है। चलिए खैर अगला सवाल देखा जाए, अगला क्वेश्चन क्या हो जाएगा। एथेनोइक अम्ल को ग्लोसियल एसिटिक एसिड के रूप में भी जाना जाता है। देखिएगा, ethanoic acid is also known as glacial acetic acid, ये आपने पहली बार पढ़ा होगा, इसको एक बार जरा सा नोट करके जरूर लिखिएगा कि एथेनोइक को यहां पर ग्लेशियल एसिटिक एसिड कहा जा रहा है। तो क्यों कहा जा रहा है? क्या ठंडी जलवायु में जम जाता है? भाई मानने वाली बात है कि मतलब ठंड जलवायु में जम जाता है, या फिर आसानी से क्रिस्टलीकृत हो जाता है, या फिर सर्दियों के दौरान एक द्रव होता है, यानी कि there is a liquid during winter, और या फिर सर्दियों के दौरान परिवर्तनशील होता है, यानी जैसे कि सर्दी जुकाम का इस समय मौसम चल रहा है, ठंड का मौसम आ ही गया है, तो ठंड का मौसम आया है, सर्दी जुकाम लेकर आया है, है ना। और बिल्कुल उसी तरीके से इस सवाल को देखिए, जरा सा जवाब दीजिए क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए या फिर ऑप्शन नंबर बी, जल्दी से बताइएगा, बहुत अच्छा सवाल है। इस क्वेश्चन का आंसर जितने लोग जवाब देंगे, हाँ सर, तो क्या हो जाएगा आप बताएंगे सर ऑप्शन नंबर ए जो है यानी ठंडी जलवायु में जम जाता है, जिस वजह से इसका नाम ग्लेशियल एसिटिक एसिड रख दिया गया। अब एसिटिक एसिड को देखकर हमारे मन में एक सवाल आया, पूछिए कैसे। सवाल ये आया कि अगर बात करें सिरका की, है ना, सिरका जानते हैं ना जी, सिरका विनेगर नहीं सब बुझी बुझाना चाहिए, एक एक शब्द एक एक शब्द बुझाना चाहिए तब बात बनेगा हमारा आपका। विनेगर की बात करेंगे, सिरका की बात करेंगे। अगर कहा जाता कि सिरका में कौन सा एसिड है तो आप बिल्कुल एकदम हल्ला बोल मचा देते कि नहीं गुरुजी एकदम एसिटिक एसिड होगा। पर सवाल यही उल्टा अगर कर देता कि सिरका में एसिटिक एसिड होता कितना है, कितने प्रतिशत होता है, यह बताइए। सिरका में जो है एसिटिक अम्ल जो होता है यानी आपका एसिटिक एसिड जो होता है, यह एसिटिक अम्ल कितना प्रतिशत होता है, जरा सा इसका जवाब एक बार देकर बताइए।
इसका जवाब देकर बताइए कितना प्रतिशत होता है। चलिए बताइए, एसिटिक एसिड आपके विनेगर में कितना हो जाएगा? आराम से जवाब दीजिएगा, कोई ऐसा दिक्कत वाली बात नहीं है। क्लियर है सभी को? बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे। और अगर सवाल यह भी कह देता, मान लीजिए कि गलती से कि एथेनोइक एसिड जो आप देख रहे हैं यह कितने तापमान पर यह बनता है, तो हमेशा अगर तापमान पूछ लेगा, कभी भी इसका गलनांक पूछ लिया कि बताइए इसका मेल्टिंग पॉइंट, इसको गलाने के लिए कितना टेम्परेचर देना चाहिए, इसको गलाने के लिए लग, लगभग 290 डिग्री केल्विन आपका यहाँ पे कितना, दो, सॉरी 290 केल्विन, डिग्री नहीं, 290 केल्विन आपका हो जाएगा। 290 केल्विन का तापमान आपको देना पड़ेगा। इस सवाल का जवाब हो जाएगा 3 से 9 प्रतिशत। कितना हो जाएगा? 3 से 9 प्रतिशत हो जाता है। ठीक है, बहुत बढ़िया। अच्छा, एसिटिक एसिड का फार्मूला भी देख लेते हैं एक बार, क्या होगा? तो C S three C double O H हो जाता है। क्या हो जाएगा? C S three C double O H हो जाएगा। अच्छा गुरुजी, एथेनोइक एसिड भी बता ही दीजिए, अब जब इतना कष्ट कर रहे हैं तो इस पे भी कष्ट बताइए जरा सा। तो यहां पर C two H five C double O H हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है, बहुत बढ़िया। सर आज हमारे पड़ोस में जो है पूड़ी बा, अरे जिया रे मेरे लाल, पूड़ी बा पड़ोस में, तो दबा के खाइए एकदम, समझ ले, दबा के जो है लपेट के एकदम बढ़िया था। अब फ्री का तो है है, तो छोड़ने का कोई मौका नहीं देंगे बाबू, है ना, बस यही चीज। चलिए, कोयले का जलना एक किसका अभिक्रिया, अब हमें मत याद करने लगिएगा, खा तो रहे पर हमें याद मत करिएगा बस, वरना आप कहेंगे गुरुजी ने कहा था कि फ्री में खाना है दबा के जो है। Burning of coal is a reaction. चलिए बताइए ये कौन सा रिएक्शन हो जाएगा, जिसे इंग्लिश में डिस्प्लेसमेंट कहा जा रहा है, या फिर डिकम्पोजिशन कहा जाएगा, या कॉम्बिनेशन कहा जाएगा, या फिर डबल डिस्प्ले डिस्प्लेसमेंट कहा जाएगा, यानी दोहरा विस्थापन, संयोजन, अपघटन, या फिर विस्थापन कहा जाएगा। हंसना मना है हमारे क्लास में, हमने बताया था हंसना बिल्कुल मना है। हाँ जी सर, मुझे खाना है पूड़ी। अरे तो पहले सिलेक्शन ले लीजिए ना, तब ना खाइएगा पूड़ी मिठाई, ऐसे ही खा लेंगे पूड़ी बर्फी जो है। हाँ जवाब दीजिए, बी और सी दोनों आ रहा है, ये थोड़ा सोचने वाली बात हो गई कि बी भी और सी दोनों आ रहा है, केवल एक आना चाहिए था। सवाल का जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, संयोजन जिसे कहा जाता है, जिसे कॉम्बिनेशन रिएक्शन कहा जाता है, बर्निंग ऑफ कोल की बात कर रहे हैं। चलिए, अमोनियम क्लोराइड में हाइड्रोजन के कितने परमाणु होते हैं? मतलब ये तो ऐसा सवाल है जैसे कि दाल में नमक, समझे, दाल में नमक जैसा सवाल पूछ लिया इन्होंने। कहा कि how many hydrogen atoms are there in ammonium chloride. अब ऑप्शन में 2 3 1 4 दिया हुआ है, अगर मैं यहां पर इसका फार्मूला लिख दिया, लिख देता हूं या लिख दिया तो आप गलती से नहीं, बिल्कुल सही सही आप जवाब दे पाएंगे। अगर चाहिए तो मैं लिख देता हूं, लिख दें, चलिए लिख देते हैं। अमोनियम क्लोराइड का फार्मूला होता है NH4Cl। अब पूछा क्या था? हाइड्रोजन एटम की बात। हाइड्रोजन एटम की संख्या इसमें कितनी है? 4 है। तो सवाल का जवाब क्या हो जाएगा? 4 हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। बिल्कुल कोई दिमाग या कोई रॉकेट साइंस नहीं लगाना था, केवल डी का जवाब देना था। 3, देखिए 3 तो अमोनिया हो गया ना जी, तीन आपका अमोनिया है, यहां अमोनियम क्लोराइड की बात की जा रही है। कितने हाइड्रोजन है? चार हाइड्रोजन हो जाते हैं, ठीक है। चलिए आगे। अच्छा, एक रासायनिक अभिक्रिया है, बात समझ में आया, जो कि प्रकाश या उष्मा से ऊर्जा निर्मुक्त करती है, जिसे हम कहेंगे कि a chemical reaction that releases energy from light और हीट। मतलब आप ये समझिए कि एक ऐसा रासायनिक अभिक्रिया जिससे कि आपका एनर्जी रिलीज हो रहा है, ऊर्जा रिलीज हो रही है आपका, ठीक है। अब वो जो ऊर्जा आपका नियुक्त हो रहा है वो भी लाइट हीट में, तो उसे एलिमिनेशन रिएक्शन कहा जाएगा या एक्सोथर्मिक रिएक्शन कहा जाएगा या उसे एंडोथर्मिक रिएक्शन कहा जाएगा या फिर एडिशन रिएक्शन कहा जाएगा। उष्मा क्षेपी और उष्मा शोषी दोनों में फर्क है। चलिए, एक्सो का मतलब होता है बाहर, एंडो का मतलब होता है अंदर, थर्मिक का मतलब होता है टेम्परेचर यानी तापमान। तो इस सवाल का जवाब देखकर ही हम बता सकते हैं कि गुरुजी ऐसा है ना कि हमें उष्माक्षेपी लग रहा है, गलत है, बी आ रहा है, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो सवाल का जवाब यहां पर एक्सोथर्मिक हो जाएगा। क्या हो जाएगा? एक्सोथर्मिक हो जाएगा, ठीक है। चलिए सर, छह से आठ साइंस के लिए क्लास ले सकते हैं सर। आप किसी भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हो, साइंस कभी बदला नहीं है, है ना। अब आप छह से आठ की तैयारी कर रहे हो चाहे ग्यारह से बारह की, परीक्षा में विज्ञान कभी बदला हुआ नहीं दिखाई देगा, है ना। तो कोई मोहब्बत थोड़ी है जो दो है धोखा के बाद बदल जाए, ये कोई मोहब्बत है? विज्ञान मोहब्बत नहीं है गुरु, समझे कि बदल जाएगा दो मिनट में, नहीं बदलता नहीं है। या जो हो गया सो हो गया और उसको करना ही पड़ेगा, समझे। चलिए अब इधर देखिए, विद्युत मोटर में ऊर्जा किस रूप में परिवर्तित होती है? हंसना मना है, हम बता रहे हैं। In what form is energy is converted in an electric motor? समझिए, अब यांत्रिक से विद्युत में होगा इलेक्ट्रिक मोटर। आप जैसे बाइक चला रहे हैं, ठीक है, चलिए उसको छोड़िए, अच्छा उसको छोड़िए। घर में अगर आप देखे होगे तो जो है कांटा वाला मशीन होता है, होता है ना, कांटा वाला मशीन होता है, या फिर वो जो चक्की वाला आटा होता है, देखा होगा आप सबने। उसमें क्या होता है, आजकल एक वो आता है ना कि लाइट आ गई चलिए आटा पीस लिया जाए, लाइट आ गई चलिए जो है पोरा जो है माल पोरा चारा अच्छा होता है ना जी, चरी होता है गाय के लिए चरी, तो मशीन से पट्टा लगाए और जो है लाइट बटन ऑन के उधर मशीन इलेक्ट्रिक मोटर चल रहा है और इधर काम हो रहा है। तो वही कह रहा है कि उसमें ऊर्जा जो परिवर्तित हो रही है वह एनर्जी किसमें से किसमें परिवर्तित होता है, मैकेनिकल से इलेक्ट्रिक होगा या फिर इलेक्ट्रिकल से मैकेनिकल होगा, मैकेनिकल से लाइट या फिर मैकेनिक से लाइट। अब वो जो मोटर है उस मोटर में आपने देखा होगा कि जब लाइट आती है तब ही वो काम करता है। तो इसका मतलब यह हुआ कि वहां पर इलेक्ट्रिकल पहले लगेगा, अब मैकेनिकल बाद में लगेगा। तो सीधा सा मतलब ऑप्शन नंबर बी गुरुजी इशारा कर रहा है, ये ये बी की तरफ इशारा कर रहा है और ऑप्शन नंबर बी ही सवाल का सही जवाब होगा। हंस रहे हैं, हम्म ना हंसना नहीं था, ये कोई हंसना वाला सवाल ही नहीं था इसमें।
अरे सब ही सभी के घर में गाय भैंस है ना जी, हमारे घर में भी था, हमने भी किया था एक समय पे गाय भैंस में का, ऐसा नहीं है, हमने भी जो है चारा डाला है, हमने भी जो है वो काम किया है जो आप होता है गांव में सब लोग करते हैं, ऐसा नहीं है, खेती बाड़ी हमने भी बहुत की है। चलिए खैर अगला सवाल देखिए, लैक्टोमीटर, हाइड्रोमीटर, जहाजों और पनडुब्बियों की बात करते हैं, यानी कि लैक्टोमीटर, हाइड्रोमीटर, शिप्स और आपका सबमरीन की अगर बात करें तो बताइए किसके आधार पर डिजाइन किया गया है। अब आप सभी लोग जानते हैं कि इसका डिजाइन तो आप सबने देखा होगा, तो कोई ना कोई यहां पर थ्योरी लगाई गई होगी, कोई ना कोई सिद्धांत लगाया गया होगा जिस वजह से उसको ऐसा डिजाइन किया गया है। क्या हो सकता है? गुरुत्वाकर्षण के सिद्धांत पे तो नहीं होगा, क्योंकि जानते हैं गुरुत्वाकर्षण का मतलब है कि अगर यहां ऊपर से छोड़ा जाए तो सीधा नीचे आ जाएगा। अब पनडुब्बी को ऊपर तो चल ही रहा है, वो तो नीचे डूब जाएगा अब तक तो। या फिर आपेक्षिक घनत्व का सिद्धांत है, यानी रिलेटिव डेंसिटी का थ्योरी होगा, आर्किमिडीज प्रिंसिपल का जो है तरीका लगाया गया होगा, या फिर प्रिंसिपल ऑफ बियॉन्सी की बात कर रहा है, उत्प्लावन का सिद्धांत होगा। चलिए जल्दी से बताइए सवाल का जवाब यहां पर क्या हो सकता था। एक दिमाग वाली आप बिल्कुल देखिए वही ना, जब समझ में आ जाए चीजें तो तुरंत हल हो जाता है, है ना, तुरंत हल हो जाता है। आर्किमिडीज देखिए कितना बढ़िया तरीके से आपने पकड़ लिया चीजों को, सही पकड़े, एकदम सही पकड़े, एकदम धर दीजिए इसको जो है यहीं धर लिया आपने ऑप्शन नंबर सी जो है, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे, बहुत जबरदस्त, आह लाजवाब। चलो अगला सवाल, एक विद्युत उपकरण है, ठीक है, जो प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में परिवर्तित कर रहा है, ठीक है, जो केवल एक ही दिशा में प्रवाहित हो रही है। यह भी एक बड़ा अच्छा सवाल है, मतलब तीन चार सवाल एक ही क्वेश्चन में पूछ लिया। कहता है कि एक इलेक्ट्रिकल डिवाइस है that convert alternating current into direct current, alternating current को डायरेक्ट करंट में बदल दे रहा है और कह रहा है कि वो एक ही दिशा में फ्लो करती है, तो ऐसे को ट्रांसफार्मर कहा जाएगा, रेक्टिफायर कहा जाएगा, एम मीटर कहा जाएगा या वोल्ट मीटर कहा जाएगा। यह थोड़ा सोचने वाला चीज है, यह सोचने वाली ही चीज है। पूछे कैसे, आप देखिए ट्रांसफार्मर की अगर बात करें, बिजली फीडर से लाइट चली है, ट्रांसफार्मर में आया, ट्रांसफार्मर के बाद संतोष के घर में गया, कल्लू चाचा के घर में गया, फिर कल्लू चाचा से रमेश बाबू के घर में गया, समझ रहे हैं, फिर समझ गए, रमेश बाबू से जो है वो चाची बैठी है, गुड़िया चाची, उनके घर में गया। तो अब इस तरीके से तो अल्टरनेट हो गया ना, वो तो डायरेक्ट को अल्टरनेट कर दिया, पूरा का पूरा खत्म ही कर दिया वो तो। तो यह तो हो ही नहीं सकता बिल्कुल, बस एक एक जवाब होगा, क्योंकि रेक्टिफायर का काम होता है अल्टरनेटिंग करंट को डायरेक्ट करंट में बदलना। दृष्टिकारी कितने लोग का, देखो इतना समझाने के बावजूद भी आ रहा है, और सी आ रहा था, सी किसका आ रहा है, एम मीटर बेटा करंट को मेजर करने के लिए होता है, समझ, विद्युत धारा को मेजर किया जा रहा है, मीटर लगा, लगा हुआ है जबकि, ठीक है, रेक्टिफायर हो जाएगा। बहुत बढ़िया। अगला सवाल देखिए, सलिपद या हस्तिपाद एक रोग है, यह क्या है? यह एक रोग है, ठीक है, जिसमें अंगों की पुरानी सूजन होती है और इनमें से किस कृमि के कारण होता है यह सोचने वाली बात है। जैसे हमने कहा कि स्लिपरी या हेस्टीपैड नाम का एक डिजीज हो गया, ठीक है, in which there is a chronic swelling of limbs. Limbs मतलब समझ रहे हैं ना, यहां पे किसका सूजन हो रहा है, पुरानी सूजन की बात कर रहा है, ठीक है। Is caused by which of the following worms, ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, किस वॉर्म्स के द्वारा यहां पर एक मतलब वॉर्म्स का मतलब सीधा सा मतलब ये समझिएगा, केचुआ जानते हैं जिसे अर्थवॉर्म कहते हैं, उन्हीं के वॉर्म्स के कैटेगरी में रखा जाता है, जिस तरीके से उनका स्ट्रक्चर होता है। अब वहां पे रिंग वॉर्म होगा या एस्केरिस होगा या माइक्रोस्पोरम होगा या वुचेरिया होगा, ये सभी एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, सूक्ष्म जीव हैं। तो इनमें इसका जवाब क्या होगा, इनमें से जल्दी से बताइए क्या होगा। इस क्वेश्चन पे हम रुकेंगे एक मिनट के लिए, क्योंकि हम देखना चाहते हैं कितने लोगों का गलत जवाब आ रहा है, है ना। बढ़िया है, और निमंत्रण तो आ ही रहा होगा सभी को, नहीं आ रहा है? अच्छा, आना तो चाहिए, वैसे शादी विवाह का मौसम चल रहा है, निमंत्रण न्योता तो मिलता रहता है, एक एक कार्ड आ गया होगा अब तक तो, है। हाँ सर डी आ रहा है, I don't know sir, I don't know, ये कैसे हो गया भाई, ये कैसे हो गया भैया, don't know कैसे हो जाता है? Don't know नहीं, गलत ही दीजिए पर दीजिए, जब तक गलत नहीं करेंगे सही का अंदाजा कैसा लगेगा? बात तो समझिए, जीवन में गलतियां नहीं होंगी तो सीख कैसे मिलेंगी और हम सच को सामना कैसे करेंगे? तो गलतियां होना बहुत जरूरी है। जीवन में गलतियां भी उसी के साथ होती हैं जिनको सच्चाई का राजा बनाया जाता है, सीधी सी बात है। तो ऑप्शन नंबर डी यहां पर रुचेरिया हो जाता है, इज द राइट आंसर, ठीक है। अच्छा, एक रोग होता है जैसे हमने गांव में बड़ा सुना है और ये अच्छा सा एक मतलब ये रोग वैसे गांव में इसको अलग नाम से जाना जाता है। एक रोग होता है चगस रोग, एक रोग होता है, एक डिजीज होता है चगस नाम का। कोई बता पाएगा यह रोग जो है मतलब किसके वजह से हो रहा है? चगस नाम का एक रोग होता है, किसके वजह से होता है, बताइए क्या होगा सवाल का जवाब यहाँ पे। तो इस क्वेश्चन का आंसर हम बता देते हैं। एक खटमल का नाम सुना आप सबने, खटमल, खटमल लोग कहते हैं ना खटमल लग गया है, लोहे लग रहा है लकड़िया में, खटमल लग गया लकड़ी के अंदर, तो वही चगस रोग का जो है कारण बनता है। अगला क्वेश्चन देखिए, लिथियम का परमाणु क्रमांक पूछा गया है कितना है, what is the atomic number of lithium. अब आप कहेंगे गुरुजी इतना आसान सवाल तो नहीं पूछेगा। अब हम आपको यह बता दें कि 25 क्वेश्चन 25 का 25 हाई लेवल का नहीं रहता है पेपर, कुछ आसान भी होता है, कुछ कठिन भी होता है, और कुछ जो है ऐसा होता है ना ही आसान है ना ही कठिन है। तो इस तरीके से ना सवाल देगा। अब ऐसा थोड़ी है कि सब जो है बाहुबली वाला सवाल दे देगा, नहीं, सब बाहुबली वाला सवाल नहीं देगा, कुछ जो है कंटप्पा वाला भी सवाल देगा। तो वही सवाल तुमसे पूछा गया है, बताइए ए होगा या डी होगा?
बताइए सवाल का जवाब। बहुत अच्छी बात कही आपने नेहा जी, वाह, हमारी बात का मतलब कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, नेहा जी के बात का असर इतना तेज है कि कह भी नहीं सकते हैं। देख रहे हैं पढ़ाई इधर है, बोर्ड इधर है, गुरुजी इधर खड़े हैं और नजर भाई साहब का उसी कमेंट पे है कि कोई कमेंट क्या कर रहा है। ठीक है, ये भी सही है, लगे रहो, लगे रहो मुन्ना भाई। Option number B will be the right answer. Option number B यहाँ पे थ्री हो जाएगा, लिथियम का एटॉमिक नंबर थ्री होता है। ए सात बता रहे हैं आप सभी बच्चा, सात जो है एटॉमिक नंबर किसका होगा, तो आप बताएंगे गुरुजी नाइट्रोजन का होता है, समझे। ग्यारह अगर पूछ लिया, अगर पूछ लिया बताइए ग्यारह वाला परमाणु क्रमांक किसका होगा, तो सोडियम हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सोडियम हो जाएगा, ठीक है। वही बात आपसे पंद्रह अगर पूछ लिया तब आप फास्फोरस बताइएगा, क्या कहिएगा गुरुजी, फास्फोरस हो जाएगा, ठीक है। यह तीनों चीजें लिख लीजिए अच्छे से, बहुत बड़ा। हंसना मना है, कितनी बार कहेंगे हंसना मना है हमारे क्लास में, हंसना नहीं है। चले देखिए, पक्ष पक्षमाभी की बात करें चाहे सिलियोफोरा की बात करें, इनमें से किस संघ के सदस्य होते हैं? यानी कि यदि सिलिया की बात करें, चाहे इसी का नाम है सिलियोफोरा, यह आपके कौन से फाइलम में या फिर कौन से फाइला में रखे गए हैं, यह आपसे पूछा जा रहा है। क्या ये स्पिंकुला में रखे गए हैं या प्रोटोजोआ में रखे गए हैं या पोरीफेरा में, सॉरी रोटिफर्स में रखे गए हैं या फिर एकाइनोडर्मेटा में रखे गए हैं? ये एक अच्छा क्वेश्चन है, बढ़िया सवाल है। जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा, जल्दी से बताइए इस सवाल का जवाब क्या हो सकता है। हाँ जी बताइए जल्दी से। अच्छा, ये जो रोटीफर्स आप देख रहे हैं, ये आपको पता है रोटीफर्स को किस फाइलम में रखा गया है? एक फाइलम होता है रोटीफेरा नाम का, उसी फाइलम के अंदर रोटीफर्स को रखा जाता है। बात समझ में आया? और एक और नाम होता है सर जिसे हम लोग सी लिली कहते हैं, समुद्र की लिली कहा जाता है, वो वाली लिली नहीं है, है ना, लिली वो अलग है, ये अलग है। यह सी लिली नाम का एक ऑर्गेनिज्म होता है। यह जो जीव होता है सी लिली, इसी का दूसरा नाम पूछा गया है पेपर में आपके कि बताइए दूसरा नाम क्या होगा। सी लिली का दूसरा नाम कोई बताए भाई, क्या हो सकता है, जल्दी से चलिए जवाब दीजिए, क्या होगा, जवाब दीजिए जरा सा। और हमें ये एनर्जी दिख नहीं रही है आप लोगों में, मतलब एक एक होता है कि ऊर्जा भरी हुई है गुरुजी सिलेक्शन की लेने की, मतलब क्या चाह रहे हैं, ऊर्जा नहीं है एकदम, ऊर्जा जो है अच्छा चैटिंगवा में लगे पड़े हैं, लगे रहिए उसमें भी जो है आपकी अदालत की तरह जो है आप भी जो है कहीं ना कहीं गवाही जो है कार्रवाई कर ही रहे होंगे। इधर देखिए, अच्छा सी लिली की बात करें तो सी लिली को स्टोन लिली भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? स्टोन लिली के नाम से भी पेपर में नाम आ जाता है और पूछा जाता है कि बताइए यह कौन से फाइला में रखा गया है, तो आप क्या बताएंगे कि गुरुजी ऐसा है ना कि ये जो सी लिली आप बता रहे हैं यह एक एनिमिलिया है। यह क्या है? यह आपका एनिमिलिया नाम का जो संघ है उसमें रखा गया, एनिमिलिया नाम के किंगडम में रखा गया। किंगडम एनिमिलिया हो जाता है, किंगडम एनिमिलिया हो जाता है, ठीक है, जगत है ये आपका। और फाइला कौन सा हो जाएगा बस यह बता दीजिए। इस सवाल का जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर जितने लोग बी बता रहे हैं प्रोटोजोआ, वो बिल्कुल सही है। Protozoa will be the right answer, ठीक है।
ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया, ठीक है आगे चलते हैं, अगला सवाल देखते हैं। दही और सिरका का स्वाद खट्टा होता है, ये बात तो सही है, मानना पड़ेगा, इसमें कोई नई कहानी तो है नहीं, ठीक है मानते हैं खट्टा होता है, पर क्योंकि इसमें क्योंकि इनमें क्या होता है, मतलब एक प्रकार का केमिकल्स इसमें मिलाया जाता है, या एक प्रकार का एसिड होता है, या प्रोटीन होगा, या फिर यह ईस्ट होगा, जल्दी से बताइएगा भाई। सभी लोग यह बात जानते हैं कि दूध से दही बना है, या आपको पता है लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया, और लैक्टोबैसिलस आप लोग बता देते हैं कि सर ये जीवाणु है जिस वजह से यह काम हुआ है। मैं कहा बिल्कुल सही, पर हमने क्वेश्चन को उल्टा किया, हमने कहा ऐसा बताओ कि उसका टेस्ट खट्टा क्यों होता है, एसिड की वजह से, प्रोटीन की वजह से, ईस्ट के वजह से। सवाल का जवाब यहां पर क्या हो जाएगा? और दही में अगर कहीं विवाह में शादी वादी में कहीं दही मिल जाए, दही मत खाइएगा, बीमार पड़ जाइएगा, समझे, बीमार पड़ जाएंगे आप सभी। तो उसको जो है मत, इन्हें कि लालच के चक्कर में दही भी जो है ढकेल दिए, ऐसा मत करिएगा, दिक्कत हो जाएगी, फिर तबीयत तबीयत बिगड़ जाएगी, फिर सब लोग परेशान हो जाएंगे घर वाले, है ना। फ्री के चक्कर में जो है दही भी और मट्ठा सब जो है उसी में, दही जलेबी इमरती, ठीक है। Option number B will be the right answer, क्योंकि हम जानते हैं हमारा विद्यार्थी बहुत बुद्धिमान है, बहुत ज्यादा तेज है ना, क्या करें, इसका कोई तोड़ है ही नहीं। तो समूह में नीचे की ओर धात्विक गुण किसके और एक आवर्त में, देखिए जो आपका यहां पर मेटालिक प्रॉपर्टीज की बात करें, एक पीरियोडिक टेबल के अंदर मेटालिक प्रॉपर्टी जो होती है, जब पहले धात्विक गुण की बात करें तो बढ़ती है या घटती है, तो पहले बताइए क्या होगा। ये आपका अगर हम डाउन अ ग्राउंड ग्रुप जाए, यानी कि अगर हम ग्रुप में समूह में जाते हैं ऊपर से नीचे की तरफ, या आवर्त में जाते हैं ऊपर से नीचे की तरफ, तब क्या कारण होता है, जल्दी बताइएगा, जल्दी बताइए। तो देखिए पहली बात की जब हम धात्विक गुण की बात कर रहे हैं तो ग्रुप में जाने पर यह क्या होता है, पहले बढ़ता है, यानी जस्टमेंट की यहाँ पे क्या हो रहा है, इधर से उधर जाने पे बढ़ रहा है, तो यानी कि आपका इंक्रीज हो जाएगा, और बाद में ये कम हो जाता है, यानी डिक्रीज हो जाएगा। तो पहले बढ़ता है फिर बाद में घटता है, ठीक है, यह पॉइंट समझ में आया, ठीक, बहुत बढ़िया। चलिए आगे चलिए, अगला सवाल देखिए। जब पराग नलिका बीजांड द्वारी सिरे से पादप के अंडाशय में बीजांड में प्रवेश करती है तो इसे किसके रूप में जाना जाता है? अब आप यहां पर इंग्लिश में पढ़िए फिर मैं समझाऊंगा कि pollen tube it enters the ovule and the ovary of a plant from the antral end it is known as. देखिए एक होता है चोलोजोगैमी, एक होता है मेसोगैमी, इस तरीके से तीन पार्ट होते हैं ओव्यूल में। ओव्यूल के तीन हिस्से होते हैं प्लांट में, और किस जगह से पॉलन ट्यूब इंटर करता है बस उस जगह का आपको नाम बताना है। कैलाजोगैमी, मेसोगैमी क्या हो जाएगा, चलिए बताइए सवाल का जवाब क्या हो जाएगा।
एक होता है पैलेनोगेमी। इस क्वेश्चन का आंसर कितने लोगों को आ रहा है? अच्छा भाई सीधी सी बात है कि अगर पॉलन ट्यूब जब तक इंटर नहीं करेगा उसका जनन नहीं होगा, जनन नहीं होगा तो बीज नहीं बनेगा, अब बीज नहीं बनेगा तो फूल नहीं बनेगा तो फल नहीं बनेगा, बेसिक सी बात है। इसका मतलब इसमें सारा कुछ ऑप्शन नंबर सी का खेल है। सारा सवाल का जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, अंडद्वारी प्रवेश। Option number C will be the right answer. अब बढ़िया लगे तो लाइक का बटन दबाना आप लोग शुरू कर दीजिए, ठीक है। अब बार बार कहना भी अच्छा नहीं लगेगा हमें, ठीक है। अगला क्वेश्चन, वह मार्ग जो मुंह से आरंभ तो होता है, ठीक है, मल द्वार तक जाता है, बताइए वो क्या कहलाता है? अच्छा क्वेश्चन है। The path which is starts from the mouth and goes to the anus that is called as. ये मैंने बहुत अच्छे से पढ़ाया है और बहुत अच्छे से मैंने बताया था, बहुत अच्छे से, कम से कम दस बार मैंने ये बात बताया था क्लास के अंदर, ठीक है। अब उसे स्मॉल इंटेस्टाइन कहेंगे, लार्ज इंटेस्टाइन कहेंगे, डाइजेस्टिव सिस्टम कहा जाएगा या फिर एलिमेंट्री कैनाल कहा जाएगा। चलिए जल्दी से बताइए सवाल का जवाब क्या हो सकता है, जल्दी से बताइए सवाल का जवाब क्या हो सकता है। जैसे ही विद्यार्थी को लगता है ना कि गुरुजी यह हमारे बस की बात नहीं है, यहां पर बहुत कठिन सवाल पढ़ाया जा रहा है और जगहों पे गुरुजी आसान सवाल का जो है विश्लेषण किया जा रहा है। सर एक बात बताएं, पेपर ना एसएससी का है, टेन प्लस टू एसएससी का इंटर लेवल, क्यों नाम ही एसएससी इंटर लेवल है। इसका मतलब यह नहीं है कि तुम्हें सीधा गाजर का हलवा परोस देगा कि लीजिए खाइए, इतना हल्का मत समझिएगा। गाजर का हलवा अगर देगा भी ना तो उसमें नमक मिला कर देगा, समझ रहे हो? खाने में बड़ा तकलीफ होगी आपको, फिर फिर आप हमें ही दोषी बनाएंगे कि गुरुजी यह था यह आ गया था। और तो इसलिए थोड़ा सा सोच समझ कर ही यहाँ पर चीजें हो रही है। आप बताइए, देखिए ऑप्शन नंबर डी आहार नाल हो जाएगा आपका, एलिमेंट्री कैनाल हो जाता है। क्या हो जाएगा? एलिमेंट्री कैनाल हो जाएगा, ठीक है। एलिमेंट्री कैनाल की एक बार लंबाई अगर कोई बता देता तो बड़ा कष्ट करता भाई, बहुत बड़ा कृपा कर देता हमारे ऊपर इस बात को बताने पे, है ना। समझिए कि वही जो है बांके बिहारी लाल की जय वाला काम करेगा। आहार नाल की लंबाई एक बार बता दीजिए क्या हो जाएगा। सर I love गाजर का हलवा, you love गाजर का हलवा, बट उसमें पड़ेंगे क्या, उसमें नमक पड़ जाएंगे और जो आपको दिक्कत करेंगे सर, बात समझेंगे तो सवाल का जवाब देंगे सर क्या हो जाएगा। हंस रहा है बालक, चलिए बताइए सर क्या हो जाएगा। सर से ऊपर से जा रहा है तो बुमराह बॉलिंग करेंगे तो ऊपर तो जाएगा ही, <laughs> है ना। लंबाई कितनी होती है गुरुजी? तीस फीट होती है, बत्तीस फीट होती है, ठीक है, बहुत बढ़िया आपने बताया गुरुजी बत्तीस फीट होती है, ठीक है, सही है, बत्तीस, तीस से तैंतीस पैंतीस फीट मान सकते हैं, बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया। अच्छा, जल का अणुभार कितना होता है? What is the molecular weight of water, यह बताइए। What is the molecular weight of water. वैसे तो सवाल बहुत कुछ बनेगा डाइजेस्टिव सिस्टम के ऊपर, है ना, पर इसका जवाब दे दीजिए पहले। 16 ग्राम पर मोल, 17 ग्राम पर मोल, 18 ग्राम पर मोल या फिर 20 ग्राम पर मोल। I think इससे आसान सवाल अभी तक कोई नहीं मिला हमें। जल्दी बताइए सर। बावन फीट का होता है एलिमेंट्री कैनाल, बावन फीट का होगा, बढ़िया है, मतलब शरीर से बड़ा तुम्हारा एलिमेंट्री कैनाल ही हो जाए, ठीक है ना। हाँ ये भी ठीक है, अच्छा है। चलिए इस सवाल का जवाब दे। एक सवाल हमारे मन में और आ गया, पूछिए क्या, पूछिए क्या आया। हमने एक सवाल किया, हमने कहा आपके माउथ में, यानी आपके मुख, मुंह में, यानी मुख में कह दे चाहे जो भी कह दीजिए, है ना। अगर आपके माउथ कैविटी की बात करें, मुख, मुख गुहा की बात करें, तो जरा एक सवाल का जवाब बताइए, ये जो माउथ कैविटी है इसमें से क्या निकलता है भैया? सलाइवा निकलता है, आपने बताया गुरुजी लार निकलता है, ठीक है। यह बताइए कि यह निकलने के लिए जो एंजाइम जिम्मेदार है उस एंजाइम का नाम बताइए, किस एंजाइम के द्वारा, कौन सा एंजाइम जिम्मेदार है इस लार को निकालने के लिए सलाइवा। मतलब नहीं समझ नहीं आ रहा ना। आप विवाह में गए और बढ़िया सा जो है शाही पनीर रखा हुआ है और एक तरफ जो है बढ़िया मटर पनीर रखा हुआ है, और शाही पनीर का रंग देखकर आपके मुंह में पानी आ गया, और गर्मा गर्म लच्छा का पराठा या तंदूरी रोटी, समझ रहे हैं। अब भैया पानी तो आएगा, वो जो पानी आया है ना मुंह में, वही सलाइवा है आपका। बस इतनी सी बात है, सलाइवा को लाया तो लाया किस एंजाइम ने आपके मुंह में, ये बड़ा अच्छा सवाल है, ये मानना पड़ेगा भैया। आज पढ़ाया भी था वैसे हमने, जहां तक याद है। इस क्वेश्चन का आंसर 18 जितने लोग दे रहे हैं इसकी सर ऑप्शन नंबर सी होगा, आ, मतलब 18.015 ग्राम पर मोल, सही बता रहे हैं क्योंकि एच टू ओ है ना, तो 16 तो यही हो गया और दो इसमें हाइड्रोजन है तो 16 2 18 हो जाता है, ठीक है। Option number C will be the right answer. इसका जवाब देखिएगा, दो एंजाइम होता है, एक तो होता है आपका टाइलिन, टाइलिन नाम का एंजाइम होता है, और दूसरा जो एंजाइम होता है उसे लाइसोजाइम कहा जाता है। क्या कहा जाता है? लाइसोजाइम कहा जाता है। क्या कहा जाता है? लाइसोजाइम कहा जाता है। और यही लाइसोजाइम आपका अमाइलेज भी कहलाता है। क्या कहलाता है? अमाइलेज भी कहलाता है। इन्हीं दोनों की वजह से आपके मुंह में पानी चला आता है, है ना गुरु जी, हमारे मुंह में पानी आ रहा है, जलेबी सुबह सुबह दुकान पे बन रही है, हमारे मुंह में पानी आ रहा है, इसका कारण यही है, सबसे बड़ा जिम्मेदार यही माना जाता है, ठीक है। Option number C will be the right answer. चलिए खैर अगला सवाल देखते हैं। शेर की दहाड़ में ध्वनि की प्रबलता, अब ध्यान से समझिएगा, वो तो आप दहाड़ते ही रहते हैं वैसे, शेर की दहाड़ तो आप लोग सोचते ही है कि हम भी शेर काश होते, काश हम शेर होते हैं, तो बस वो तो आप है, पर आप अपने क्षमता को पहचान नहीं पा रहे हैं। शेर की दहाड़ में ध्वनि की प्रबलता एवं जो है तारत्व के लिए सही कथन कौन सा होगा? Which is the correct statement about the loudness and pitch of the sound in the roar of lion. क्या उसमें इंटेंसिटी ज्यादा होगी या पिच ज्यादा होगा उसका, या लाउडनेस बहुत ज्यादा है पर पिच एकदम लो है उसका, समझ रहे हैं, मतलब तारत्व उसका बहुत कम है, या फिर लो इंटेंसिटी है लो पिच होगा, और या फिर लो इंटेंसिटी और हाई पिच हो सकता है। और आपको मैंने एक बात तो बहुत अच्छे से समझाया था कि सीधी सी बात है, यदि हम किसी मेल की बात करें, यदि किसी नर की बात करें, तो नर का जो वॉइस होता है, जो आवाज होता है, वो बहुत लो पिच का होता है, और जब लो पिच होता है तो आवाज उतनी ही भारी होती है। अब लो पिच का आइडिया लगा लीजिए, तो लो पिच कहां कहां लिखा है, यहां लिखा है और यहां लिखा, तो इसका मतलब यह नहीं होगा, यह नहीं होगा और यह यह नहीं होगा, ठीक है, बचा यह दो। अब सीधी सी बात है, अगर लो पिच है तो इंटेंसिटी के लाउडनेस क्या होगा, ज्यादा होगा। तो ऑप्शन नंबर बी आपका, option number B will be the right answer. क्या था, बी यहां पर सही था, ठीक है, हाँ बहुत बढ़िया, ऑप्शन नंबर बी सवाल का सही जवाब होगा। लीवर, यहां लीवर कहां लिखा हुआ है भैया, है ए भैया लीवर कहीं लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, अलग चल रहा है विद्यार्थी, मतलब कहां सपना अपना में हो का बाबू, लीवर कहां हमने पूछ लिया आपसे। सिल्वर के आभूषण और सिल्वर के सिक्के लंबे समय तक वायु के संपर्क में रहने पर भी उनकी सतहों पर कभी काली परत बन जाती है, यह काला पदार्थ है क्या? यह बेहतरीन सवाल है। आप जानते हैं कि जब कभी सिल्वर ज्वेलरी ज्वेलरी की बात करें, चाहे सिल्वर कॉइन की बात करें, समझ रहे हैं, ठीक है। अब यह जो सिल्वर है, यह जो चांदी है, चांदी का सिक्का हो चाहे चांदी का कोई गहना हो, वह आपका काला पड़ जाता है अगर उसे ज्यादा समय तक हवा के कांटेक्ट में रखा जाए। यह काला पदार्थ है क्या चीज, यह पूछा गया है। ऑप्शन में हाइड्रोजन सल्फाइड दे रखा है, ऑप्शन में जिंक सल्फाइड दे रखा है, सिल्वर ऑक्साइड भी दे रखा है, सिल्वर सल्फाइड भी दे रखा है। तो सवाल का जवाब एक आराम से देना था सर गुरुजी, ऑप्शन नंबर डी होगा, सिल्वर सल्फाइड हो जाएगा। अरे यह क्या हुआ यार, यह क्या हुआ, ले सिल्वर सल्फाइड लग रहा है, ये भी काला पड़ गया, क्या जानी, ये भी काला पड़ गया, क्या जानी, ये भी काला हो गए। अरे बाप रे बाप, कोई जाएगा नहीं क्लास से, ये भी काला पड़ गए हैं। खुल जाइए भाई, है ना, ये भी काला पड़ गए हैं। अरे कैसे होगा, कुछ और आ रहा, स्टार्ट टू डिस्प्ले है। अरे रुक जाइए जरा सा, देखिए यहाँ पर लग रहा है सिल्वर का नाम लेते इनको बुरा लग गया, चांदी के दोस्त हैं का ही कह रहे हैं क्या बंद हो गया, कैसे होगा ये? यहाँ बोर्ड जो है काला पड़ गया, तुम्हें आसिया नाज का चक्कर लगा पड़ा है, बताइए, देख रहे हैं, कोई क्लास से जाएगा नहीं, बता रहे हैं हम आज, इन्हीं की निमंत्रण पड़ा है, पहले न्योता की तरफ ध्यान है आपका, इधर ध्यान लगाइए जल्दी से, जल्द ही आपका यह ऑन हो जाता है, फिर इन्हें हम सोने से जो है अभी बुलाते हैं, सोना से दोस्ती करवाते हैं। गोल्ड की बात कर रहे हैं सर, भूत है सर रूम में, भूत नहीं है, लग रहा है चंद्रमुखी खुद चल के चली आई है क्लास के अंदर, है ना, लग तो ऐसा ही रहा है कि भूल भुलैया का चंद्रमुखी यहाँ चला आया है हमारे पीछे। बताइए, हम इतना बढ़िया जो है सिल्वर बता रहे थे, अचानक से जो है पता नहीं क्या हो गया, देख रहे हैं।
हम्म बिल्कुल सही।
धन्यवाद, धन्यवाद आपका। ठीक है, चलिए अगला सवाल। अब आपका बोर्ड आ चुका है, देखिए यहां पर जो है भूत जो है जा चुका है। ठीक है, समझ में आई बात? हाँ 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 जी, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। इधर ध्यान दीजिए, देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है। विद्युत के माध्यम से किसी अन्य पदार्थ, हमें थोड़ा दूर होके बोलना पड़ेगा वरना कल कोई को जो है दिक्कत हो जाए। अच्छा ऐसा था कि हम ऐसे पास होकर बोलेंगे कान में जो है आवाज चली गई जोर से। पदार्थ के ऊपर किसी भी अन्य वांछित धातु की परत चढ़ाने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? The process of depositing a layer and the desired metal on the top of any other material by means of electricity क्या हो जाएगा? तो इस क्वेश्चन का जवाब सीधा सा था, इलेक्ट्रोप्लेटिंग होता है, जिसे हम सभी विद्युत लेपन कहते हैं, यानी किसी परत पर आपका विद्युत का परत चढ़ाया जा रहा है। ठीक है, option number C will be the right answer. पूर्ण आंतरिक परावर्तन तभी संभव है जब प्रकाश कहां यात्रा करता है। टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन जो दिखाई देगा पॉसिबल तभी होगा जब लाइट कहां से कहां ट्रेवल करेगा, यानी एयर से वाटर में जाएगा, एयर से ग्लास में जाएगा, या वाटर से ग्लास में जाएगा, ग्लास से वाटर में जाएगा। तो सवाल का जवाब क्या हो जाएगा आपका? कांच से जल में हो जाता है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। कांच से जब जल में जाएगा, ऑप्शन नंबर डी यहां पे सवाल का सही जवाब होगा। क्या हो जाएगा? डी हो जाता है। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन देखिए, नर हार्मोन का नाम बताइए क्या होगा? What is the name of male hormone? What is the name of male hormone? Estrogen है, एड्रेनलिन है, टेस्टोस्टेरोन है, या फिर इसमें से एक से अधिक हो जा हो सकता है। चलिए बताइए जल्दी से, सवाल का जवाब यहां पर क्या होगा? यहां पे इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो सकता है? बस यही सब चीजें हैं। पढ़ाई करने की बिल्कुल इच्छा खत्म हो गई है, है ना? मतलब एक होता है कि नहीं, इस उम्र में अगर हम अपने भविष्य की चिंता नहीं किए तो हो सकता है आने वाले समय में, जब अभी इतनी बुद्धि जब विकसित हो रही है तब नहीं कर रहे हैं, जब बुद्धि विकसित होने के बाद आप करने की सोचेंगे ना, तब आपकी हिम्मत नहीं होगी अंदर से। मौका इस कदर आपका कदम चूमने को तैयार और आप उसे गले नहीं लगा रहे हैं, बस कहानी इतनी सी है। ऑप्शन नंबर यहां पे सवाल का जवाब क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा, टेस्टोस्टेरोन हो जाता है। Option number C will be the right answer. क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा सवाल का डी बता रहे, इतना कहने के एड्रेनलिन is emergency hormone मेरे लाल। ठीक है, चलिए, कौन सी बीमारी है जो मुख्य रूप से हमारे फेफड़ों को नुकसान पहुंचाती है? Which disease is mainly damage our lungs? ऐसी बीमारी जो लंग्स को क्या कर रही है, नुकसान पहुंचा रही है, ऐसे को हैजा, तपेदिक, पीलिया, या फिर इसमें से एक से अधिक, कॉलरा कहेंगे, ट्यूबरकुलोसिस कहेंगे, या फिर जॉन्डिस होगा, या फिर एक से अधिक हो जाता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, जिसे हम ट्यूबरकुलोसिस कहते हैं। और आप सभी लोग मुझे बता सकते हैं क्या कि ट्यूबरकुलोसिस डे कब मनाया जाता है? वैसे चले जरा कोई बताएगा हमें कि तपेदिक दिवस मनाया कब जाता है? ये क्वेश्चन भी बढ़िया ही है।
इनमें से कौन सा भोजन और चारे का सबसे महत्वपूर्ण स्रोत है? यानी which of the following is the most important source of food and fodder. Food grains होगा, एल्गी होगा, लाइकेन होगा या more than one of the above. खाद्यान्न होगा, शैवाल होगा, लाइकेन होगा। यानी सबसे भोजन और चारे का सबसे अच्छा स्रोत बोला जाता है। आपको पता होगा, आपको पता होगा कि यहां पर सबसे अच्छा भोजन जिससे हमें ज्यादा ऊर्जा मिले, जिससे ज्यादा ऊर्जा प्राप्त हो, उसके लिए एक ही चीज बनी है जिसे हम ग्रेन्स कहते हैं, जिसे हम अनाज कहते हैं, फूड ग्रेन्स कहते हैं। क्या समझे? समझे? अच्छा ठीक है, ऑप्शन नंबर ए यहां पे जवाब हो जाएगा। इनमें से कौन प्रोकैरियोटिक कोशिका की विशेषता है? Which of the following is a characteristic of prokaryotic cell. चलिए बताइए, प्रोकैरियोटिक सेल की विशेषता पूछी जा रही है, इनमें से कौन सा हो सकता है? जल्दी से बताइए, सवाल का जवाब क्या हो जाएगा? एब्सेंस ऑफ न्यूक्लियस यानी केंद्रक का ना पाया जाना, ऑर्गेनेल यानी कोशिकांग का ना पाया जाना, या सेल वॉल यानी कोशिका भित्ति का पाया जाना, या फिर इसमें से एक से अधिक। चलिए देखिए, एक बात बता दें, प्रोकैरियोटिक सेल की बात हो रही है और प्रोकैरियोटिक का विशेषता ही होता है कि न्यूक्लियस इसमें पाया नहीं जाता। सीधी सी बात है, न्यूक्लियस है नहीं, सेल वॉल इसमें होता नहीं है। दो चीजें तो अपने आप हो गई, तो पहले तो more than one of the above, option number D will be the right answer. Option number D will be the right answer. D यहां पे सवाल का जवाब ए। देखो फिर वही बात, फिर वही बात, सेल वॉल कहां पाया जाता है? सेल वॉल केवल और केवल पादप कोशिका में होता है और पादप कोशिका जो है यूकैरियोटिक का भाग है। बात समझ में आई? ठीक है सर। इनमें से कौन थैलोफाइटा से संबंधित नहीं है? Which of the following does not belong to Thallophyta. चलिए बताइए, थैलोफाइटा से संबंधित जिसे नहीं कहा जा रहा है। जिसका फोन का बैटरी लो है वो चार्ज लगा ले, चार्ज लगा लीजिए और जवाब दीजिए। ऑप्शन नंबर ए भी होगा यहाँ पे, फर्न, यूलेथ्रिक्स, स्पाइरोगाइरा। तो सवाल का जवाब ऑप्शन नंबर ए होगा। कितने लोगों का सही जवाब नहीं आ रहा हम देख रहे हैं, हम देख रहे हैं। मत सोचिए कि आप हमारी नज़र से बच जा रहे हैं और हम गुरुजी की नज़र उस पर नहीं पड़ रही। हम बोल नहीं रहे हैं तो इसका मतलब थोड़ी ना कि आप नज़र नहीं पड़ रहे हैं। नज़र हमारी बिल्कुल आपके कमेंट पे ही है। B C A D, Mishra ji, Kumari ji, Kumar ji, Rajput, Arif ji, बड़ा बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे। जीन कहाँ उपस्थित होते हैं, यानी वेयर आर जीन प्रेजेंट, जीन कहाँ उपस्थित होते हैं? चलिए बताइए जल्दी से, जीन कहाँ उपस्थित होते हैं? अच्छा, जीन किसके बने होते हैं ये भी आपसे मैं कहूंगा। एक सवाल आपसे और भी है, अगर बात करें कि जीन किसके बने होते हैं, जीन जो है किसके बने होते हैं, चलिए ये भी बताइए, जो जीन होते हैं या किसके बने होते हैं, जीन जो होते हैं किसके बने होते हैं? चलिए जल्दी से बताइएगा सवाल का जवाब क्या हो सकता है।
आजकल तो गाना चल रहा है, है ना, वो बड़ा एक आजकल रील चल रहा है, सी सी, सी ऐसे करके सी आ, क्या है, सी इंटेल ऐसे कुछ है कि सी इंटेलिजेंट और सी इलेक्टमेंट, और फिर कह रहा लुकिंग लाइक अ वाव, ले <laughs> देख रहे हैं। अच्छा, डी का मतलब क्या होता है? डी का मतलब एक से अधिक होता है। सवाल का जवाब ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा क्रोमोजोम, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा गुणसूत्र हो जाएगा। क्या हो जाएगा? क्रोमोजोम हो जाएगा। इस सवाल जिन डीएनए का बना होता है, ले अरे बाप रे बाप, इतना गजब का जवाब आया है कि दिल हमारा दहल गया है एकदम, जो है समझ रहे, धरती हिल गई। जिन डीएनए का बना होता है गुरुजी, पॉलीन्यूक्लियोटाइड का बना होता है, पॉलीन्यूक्लियोटाइड का बना होता है सरकार, ठीक है, पॉलीन्यूक्लियोटाइड का बना होता है। बात समझ में आया? अच्छा चलिए एक बार और पूछ लेते हैं, पेप्टिडोग्लाइकॉन का नाम कितने लोग सुने हैं? पेप्टिडोग्लाइकॉन जो है, जल्दी से बताइए कि पेप्टिडोग्लाइकॉन जो है इससे सेल वॉल किसका बना होता है? किसकी कोशिका भित्ति पेप्टिडोग्लाइकॉन की होती है? किसकी कोशिका भित्ति जो है पेप्टिडोग्लाइकॉन की होती है? किसकी कोशिका भित्ति पेप्टिडोग्लाइकॉन की बनी होती है? जरा एक बार बताइएगा भाई, किसका हो सकता है, जल्दी से बताइए, किसकी कोशिका पेप्टिडोग्लाइकॉन की बनी होती है, बताइए जल्दी से। ये भी एक सवाल है आपसे। हाँ, जस्ट लाइक अ वाव, बताइए बताइए जल्दी से, क्या हो सकता है यहाँ पे? हम्म गुरुजी जीवाणु होगा, यहां पर बैक्टीरिया हो जाएगा। क्या हो जाएगा? तो बैक्टीरिया हो जाएगा आपका। अरे यार कैसा लिख रहा है ये, यहां पर क्या हो जाएगा? बैक्टीरिया हो जाएगा। बात समझ में आया? उसके साथ साथ आपसे यह भी कहा जाएगा कि बैक्टीरिया के अलावा अगर हम बात करें तो प्लांट का सेल वॉल किससे बना होता है, प्लांट की कोशिका भित्ति किससे बनी होती है? आप क्या जवाब दे देंगे? आप कहेंगे गुरुजी प्लांट का जो सेल वॉल होता है वह सेलुलोज का बना होता है। साथ साथ आप बताएंगे गुरुजी यह पेक्टिन का बना होता है। समझे क्या बना होता है? पेक्टिन का बना होता है। ठीक है, बात समझ आया? उसी प्रकार से यदि शैवाल की बात करें तो शैवाल का जो सेल वॉल होता है, जो कोशिका भित्ति होती है, एल्गी की बात की जा रही है, शैवाल का मतलब यहां पर एल्गी की बात की जा रही है, जो एल्गी का सेल वॉल होता है, कोशिका भित्ति होती है, यह किसकी बनी हुई होती है? तो देखिए आप क्या बताएंगे सर, अब ध्यान से समझिए। शैवाल यानी एल्गी का जो सेल वॉल होता है यह किसका बना हुआ होता है? यह बना हुआ था, बना हुआ होता है सेलुलोज का, सेलुलोज का बना हुआ होता है, साथ में गैलेक्टोन का बना हुआ होता है। किसका बना होता है? गैलेक्टोन का बना हुआ होता है। यह भी आप लिख लीजिएगा। तो यहां पर गैलेक्टोन सेलुलोज हो गया, सेलुलोज पेक्टिन हो गया, और आपका बैक्टीरिया आपका पेप्टिडोग्लाइकोन हो गया। क्लियर है सभी को? ठीक है, अच्छा, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे। आगे चलते हैं, अगला सवाल देखते हैं। जीवों में आनुवंशिक लक्षण संतान में ले जाते हैं, कौन ले जाते हैं भाई बताइए जल्दी से।
सवाल का जवाब क्या हो जाएगा? आप बताएंगे गुरुजी क्रोमोसोम के द्वारा। किसके द्वारा? तो बाई क्रोमोसोम हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। इनमें से कौन से सूक्ष्मजीव जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग होते हैं? चलिए अब जैसा रैपिड फायर खेलते हैं आप लोग के साथ। Which of the following organism micro organism are used as a bio fertiliser? Bio fertiliser के तौर पर किसका इस्तेमाल किया जाता है? जवाब क्या हो जाएगा? ठीक है, साइनोबैक्टीरिया, प्रोटोजोआ, विषाणु या फिर उपरोक्त में से कभी नहीं। अब इस सवाल का जवाब ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यानी साइनोबैक्टीरिया का इस्तेमाल बायो फर्टिलाइजर जैव उर्वरक के रूप में होता है, क्योंकि आपको पता है सीधी सी बात है नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम हो रहा है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन, विकास के उत्परिवर्तन का सिद्धांत किसने प्रतिपादन किया था? बताइएगा। Who propounded the mutation theory of evolution, किसने दिया था sir? Option number A, B, C या फिर डी। क्या हो जाएगा? ए, बी, सी या फिर डी। आप बताएंगे सर ह्यूगो डी व्रीज में। क्या हो जाएगा? क्या हो जाएगा? ह्यूगो डी व्रीज में। बुझाया? बुझाता ना जी, बस बुझाना चाहिए। ठीक है, चलिए, मापन इकाइयों की सीजीएस प्रणाली का मतलब क्या होता है, यानी what does the CGS system of measurements units mean. चलिए जल्दी से बताइए, यहां पर सीजीएस का मतलब क्या हो सकता है? सीजीएस का मतलब बताइए जल्दी से क्या हो सकता है। तो आप क्या बताइएगा? आप कहिएगा गुरु जी सीजीएस का मतलब था सेंटीग्राम सेकेंड की बात हो रही है, है ना, centimetre gram second, option number D हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। बहुत बढ़िया। तैयारी, अब तैयारी ऐसे ही तो की जाती है कि कितना हमें आता है कितना हमें नहीं आता, यहीं से पता चलेगा। यह क्लास केवल इसलिए है कि हमें कितना आ रहा है और कितना नहीं आ रहा, कितना हम डर के भाग रहे हैं। ठीक है, बस उनका अंदाजा लगता है इस पे। सल्फर डाइऑक्साइड जल में वियोजित होने पर क्या बनाता है? अगर यह सवाल आया तो आप क्या करेंगे? What does sulphur dioxide do when it dissolve in water? जब यह वाटर में घुलेगा तो क्या बना सकता है? जैसे हमने कहा सल्फर डाइऑक्साइड को वाटर में मिला दो, बस एक ही चीज बनेगा H two S O three. और H two S O three जो है किसे कहा जा रहा है? सल्फ्यूरस अम्ल को कहा जाता है, ऑप्शन नंबर बी को। सल्फ्यूरस एसिड को कहा जाता है, ऑप्शन नंबर बी को, है ना। ठीक है, बहुत बढ़िया। ऑप्शन नंबर ए नहीं होगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए आगे सवाल देखिए, प्रकाश की चाल इनमें से माध्यमों से किसमें अधिकतम होती है? यानी कि which of the following medium the speed of light is maximum. Speed of light जो है आपका बहुत ज्यादा होगा, किसमें होगा? वैक्यूम, वाटर, ग्लास या फिर एयर। निर्वात जल में या कांच में या फिर वायु में? बताइए जवाब क्या हो जाएगा। सेशन थोड़ा सा शेयर कर दीजिए, बढ़िया सा मजा आ रहा है तो बताइए।
चाल चलिए बताइए क्या हो जाएगा, बिल्कुल आराम से जवाब दीजिए। सर ऑप्शन नंबर सी होगा, बी होगा, सर बी भी होगा। अब देखिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, निर्वात हो जाएगा। क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, निर्वात हो जाएगा। मानव फेफड़ा का कौन सा भाग गैसों के विनिमय के लिए पृष्ठ प्रदान करता है? Which part of human lungs provide the surface of exchange of gases. चलिए बताइए जल्दी से, सवाल का जवाब यहां पर क्या हो सकता है। तो ह्यूमन लंग्स की बात कर रहे हैं, सरफेस एक्सचेंज, गैस का एक्सचेंज हो रहा है यानी गैसों का विनिमय हो रहा है, और इसके लिए लंग्स में एक चीज पाई जाती है जिसे एल्वियोलाई कहा जाता है। क्या कहा जाता है? एल्वियोलस कहा जाता है। आपका ऑप्शन नंबर डी यहां पे जवाब होगा, डी यहां पे जवाब होगा। ठीक है, ठीक है। अरे यहां पढ़ लीजिए तो बाद में उसका जो है पता जो है ले लीजिएगा। इशरत कहाँ से हो तुम, आती हो क्लास में कि नहीं आती? ए भैया जो है अगुआ बना घूम रहा है क्लसिया में, देख रहे हैं। चलो इधर देखो, निम्नलिखित में से क्या अम्लीय प्रबलता का सही बढ़ता क्रम बताइए कि increasing order of acidic strength. और एसिडिक स्ट्रेंथ की अगर बात करेंगे तो आपको यह बात पता है कि फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन सही बढ़ता क्रम, ऊपर से नीचे की तरफ में एसिडिक कैरेक्टर बढ़ रहा है, तो fluorine, chlorine, bromine, iodine, option number B, option number B, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, शरीर में किस हार्मोन की कमी से मधुमेह होता है? यह बताइए कि डिफिशियंसी की बात किया है, ठीक है, हार्मोन भी बोल दिया है और यह भी कह दिया है कि डायबिटीज है, समझ रहे हैं, डिफिशियंसी भी बोल दिया है और कमी भी बता दिया है और कह रहा है कि डायबिटीज है, तो इसके लिए तो एक ही चीज है, यानी हम जिसे इंसुलिन का नाम दे दें कि इंसुलिन तुम जो है चीनी खाने से हमें मना कर देते हो ना, ले देखो यही है, यही कारण है गुलाब जामुन से तुम्हें दूर रखने का। What is the study of mutual relation between the organism and the environment called? हमें हंसी आगे, बताइए क्यों। यह म्यूचुअल फंड आजकल देख रहे हैं ना, प्रचार आता है तो उसमें बोलता रहता है म्यूचुअल फंड से फायदा उठाइए, ये वो ऐसे वैसे। जीवों और पर्यावरण के बीच आपसी संबंधों के अध्ययन को क्या कहा जाता है, बताइए जल्दी से। सवाल का जवाब क्या हो जाएगा, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए क्या हो सकता है। पारिस्थितिकी तंत्र, पारिस्थितिकी या ऑटोंकोलॉजी या समपारिस्थितिकी हो जाएगा, जल्दी बताइएगा जी। अब एक सवाल है आपसे, केवल एक ही जाति की अगर बात करें, केवल एक ही जात के जीवन, एक ही जाति के जीवन जीवों का अगर अध्ययन किया जाए, एक ही जाति के जीवों का अध्ययन किया जाए। वैसे एक बात बताएं आज आप सभी को, वैसे एक बात बताएंगे आज आप सभी को, जो क्लास देख रहा है और जो क्लास हमारी अभी लास्ट में मतलब रिकॉर्डेड देखेंगे जो विद्यार्थी हमारे, उन सभी को यह बात बताएं, तकलीफ इस बात से नहीं कि आप हाजिर नहीं हुए, तकलीफ इस बात से है कि आपको आपके भविष्य की चिंता नहीं है।
समझे? तकलीफ इस बात से नहीं है कि आप हाजिर नहीं हुए, तकलीफ इस बात से है कि आपको आपके भविष्य की चिंता नहीं है। चिंता है तो उस भविष्य की जिसका कोई भरोसा नहीं है। और आप अब समझ रहे हैं कि मेरा इशारा किस तरफ के तरफ जा रहा है। आखिर चिंता इस चीज की है कि को, क्या कोई कोई किसी ने खाना खाया या नहीं, पर चिंता इस चीज का नहीं कि हम आगे भविष्य में कितना बढ़िया खाना खाने की उम्मीद रखेंगे। समझ रहे हैं? चलिए, तो केवल एक ही जाति जीवों का जो अध्ययन होता है उसे हम ऑटेकोलॉजी कहते हैं, ऑटेकोलॉजी कहा जाता है। उसे क्या बोला जाता है? उसी को हम सभी ऑटेकोलॉजी कहते हैं। बात समझ में आया सभी को? ठीक है, बात समझ आया। सिनेकोलॉजी एक होता है। सिनेकोलॉजी का मतलब होता है जिसमें हम पूरे जीव जंतुओं की बात कर रहे हैं। किसकी बात करें? पूरे जीव जंतुओं के समुदाय का अध्ययन करते हैं। जितने भी ऑर्गेनिज्म हैं, जितने भी ऑर्गेनिज्म हैं उनके पूरे समुदाय के अध्ययन की बात करेंगे। उनके पूरे समुदाय का जो अध्ययन होता है, जो स्टडी होता है, उसी को हम सब सिनेकोलॉजी कहते हैं। सवाल कुछ इस तरह के तरीके से पूछा गया कि सवाल का जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाना चाहिए था, इकोलॉजी पारिस्थितिकी हो जाना चाहिए था। बात समझ में आई बात? ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया। अगला, रसोई गैस की एलपीजी का बात किया जाए तो किसका मिश्रण होता है? What is the LPG of maximum of. अब जरा इस क्वेश्चन को देखकर जवाब दीजिए क्या हो सकता है। एलपीजी की अगर बात करें तो सवाल का जवाब क्या हो सकेगा, बताइए। सवाल का जवाब क्या हो जाएगा? थोड़ा सा नहीं तो थोड़ा सा ही सही, थोड़ा सा ही सही, थोड़ा सा ही सही, अपने जीवन को एक बार फिर से सोचकर देखो कि क्या आप जो आप काम कर रहे हो, अगर आपकी ईमानदारी उसमें नहीं है, एक बार सच में सोचकर देखना, आपके शरीर के रोंगटे ना खड़े हो गए तो आप बताइएगा कि हाँ सच में हम गलत हैं सर, हम गलत हैं गुरुजी। और ये बात आपको एहसास होगी सर, मैं अपने मन से नहीं कह रहा, इस चीज़ का एहसास आपको होगा, अभी नहीं होगा क्योंकि अभी आप अपने खुद के नहीं हो, आप खुद अपने नहीं हो, क्योंकि आपका हर रात, हर दिन, हर सुबह, हर शाम आपका जो है डिसीजन, आपका निर्णय ही बदलता रहता है, जिसका निर्णय ही नहीं भविष्य में अगर फिक्स हो पा रहा है कि हमें करना ही क्या है। सुबह उठेंगे तो सोचेंगे दो घंटे बाद पढ़ते हैं और पढ़ते हैं चार घंटे बाद, सोचते हैं जाएंगे बाजार तीन बजे और जाते हैं पाँच बजे। तो जिनका निर्णय ही लिया हुआ अभी तक फिक्स नहीं हो पाया, हम कैसे ही हम मान लें कि वो अपने ईमानदार तरीके से तैयारी कर रहा है। अब बाद में कहते हैं गुरुजी, फिर इसमें से आधे लोग ऐसे भी मुझे वगैरह गुरुजी हमें सिखा रहे हैं, बता रहे हैं, हम सब जानते हैं।
तो जिनको ये लग रहा हम सब जानते हैं, हम ही सर्वज्ञाता हैं, उन्हीं की यह बात मैं कर रहा हूं। मैं कहा ना कि आप भी, आपके समय हम भी कभी एक समय पे जो है हुआ करते थे, ठीक है। चलिए खैर, ब्यूटेन और प्रोपेन सवाल का सही जवाब होगा। यहां पर क्या हो जाएगा, ब्यूटेन और प्रोपेन आपके सवाल का जवाब बिल्कुल सही हो जाता है। अगला देखिए, इस क्वेश्चन को होमवर्क में ले लीजिए। कार्बन कंटेंट मिनिमम, कार्बन मात्रा न्यूनतम होता है। देखते हैं कमेंट में कुछ बच्चे ही करते हैं जवाब, हम कमेंट तो सबका देख रहे हैं, कुछ ही बच्चे जवाब देते हैं, उसमें तो कुछ दो ऐसे होते हैं कि है ना कि शेर की बुराई कौन नहीं करता। जंगल में अगर शेर है तो उसकी बुराई हर वो जानवर करता है जो उसकी बराबरी नहीं कर सकता। बुराइयां भी उसी की होती हैं और ताने भी उसी को दिए जाते हैं और कमियां भी उसी में निकाली जाती हैं जिसके सामने, जिसका सामना वो नहीं कर सकता। समझ रहे हैं? अगर वो आपसे ज़्यादा हैंडसम दिख रहा है, आपसे अच्छा पढ़ने में है, आपसे अच्छा उसकी सोच है, आपसे सोचने की क्षमता उसके जो है टैलेंट के टैलेंट आपसे ज़्यादा है, तो आप कभी उसके टैलेंट की बढ़ाई का जो है, अगर उसकी तारीफ हो रही होगी तो आपको पचेगा नहीं। आप हमेशा उसके में कमी निकालेंगे क्योंकि आप उसकी बराबरी नहीं कर पा रहे। ये बात आपको जलन है, इस बात की जलन आपको है। यही यही कहानी रहा है और यही इतिहास होता है सर। इतिहास यही कहता है, जिसकी बराबरी न कर सको तो उससे अच्छा उससे जलन कर सको, बस यही रहा है इतिहास, ठीक है। और कमेंट में मैंने देखा है बहुत लोगों का बहुत कुछ पढ़ा है, ऐसा नहीं डेली हम देखते हैं, ठीक है। चलिए खैर इस पर बात होगी, पर अब हम आपको बैच के बारे में बता दें। अब आप देख लीजिए, अगर आपको लगे तो सर जरूर आपका वेलकम करेंगे, और आपको नहीं लगे तो भैया जय श्री राम वाला कहानी होगा फिर तो, जैसी आपकी इच्छा, ठीक है। देखिए ये आपका विनायक बैच है, थ्री पॉइंट ओ बैच आपका होगा। और सबसे अच्छी बात यह है कि यह विनायक बैच आपका वाई आठ सौ अड़तीस का है, जिसमें आपको जब आप कूपन कोड लगा के इस बैच अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन के BSSC inter level पर जाके जब आप लेंगे तो ये आपको मात्र नौ सौ उन्नीस रुपये में पड़ेगा और बहुत लोगों को आठ सौ अस्सी रुपये में पड़ रहा है। आठ सौ अस्सी रुपये में आपको दिख जाएगा। इस कूपन कोड के साथ अगर आप चाहते हैं कि हमें साइंस का एक वो नोट्स मिले, साइंस के वो चीज़ मिले जो सर आपने बताया था मुझे, है ना, कि एक एक चीज़ थ्योरी के हिसाब से, नोट्स के हिसाब से बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट चीज़ें मिले, तो सर आपका बिल्कुल स्वागत करूंगा मैं, और इसी कूपन कोड से करूंगा। वरना बाद में फिर आप दूसरा कूपन कोड लगाओगे और आपकी बात भी कोई नहीं सुनेगा, फिर आप हमें कहने को आओगे कि सर हमारी बात सुने, फिर मैं भी नहीं सुन पाऊंगा उस वक्त पर, मैं भी नहीं सुन पाऊंगा। खैर ये तो मैं नहीं करता हूं, पर मैं तो सुन लेता हूं, पर बाकी की बात बता रहा हूं मैं, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखिए, ये ये इसलिए है ताकि आपका जो पैसा है वो बहुत कम हो सके, यानी आपका प्राइस अगर आप चाहते हैं कि इसमें कम मिल जाए, अगर इसमें कम मिल जाए तो आप इसको जाके जुड़ सकते हैं वाई एट थ्री है। बाकी अगर आप चाहते हैं कि सर हमें बुक मंगवाना है अपने घर पे, तो बुक के लिए आपका यह वाला कूपन कोड हो जाएगा वाई आठ सौ अड़तीस यस का, जो आपके बुक्स के लिए है।
और अगर मॉक टेस्ट आप मंगवाना चाहते हैं जिसमें आपको पंद्रह सेट का एक मॉक टेस्ट आपके घर तक पहुंचाया जाएगा, जिसका एक पेपर में जैसे आपके डेढ़ सौ क्वेश्चन आने वाले हैं, ठीक उसी प्रकार आपको डेढ़ सौ क्वेश्चन, ओ एम आर सीट, साथ में आपको उसका सोल्यूशन, वो भी बाइलिंगुअल, दोनों भाषाओं में, है ना। तो अगर आप चाह रहे हैं तो जरूर आप इस बार इसको एक बार ट्राई करिए, देखिए और अपनी तैयारी को आजमाइए सर। जाके पाँच सौ के जो है क्वेश्चन वाले, जो आप कहते हैं ना गुरुजी हमें मार्केट में गए बुक खरीद लिए थे सात सौ का, ये वो फलाना से ऐसे वैसे, वो तो आप लगेगा नहीं, वो तो आप लगेगा ला तो दिए और रख दिए सजा के दो महीने के लिए, तीसरे महीने निकालेंगे, दो दिन के लिए निकालेंगे बस। तो इससे अच्छा यह है कि कम से कम पंद्रह सेट आप एक एक सेट आप पर डे भी लगाते हैं तो आपकी तैयारी ही यहाँ से मजबूत होती है। तो आजमाने के लिए आपका यह है, और किताब आपका हो ही जाता है, थ्योरी आपका बुक्स के लिए है ही। अब कैसे परचेस करेंगे तो सीधा सा गूगल पे अगर आप जाते हैं तो गूगल पे अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन आप जरूर क्लिक कर सकते हैं। बात समझ में आया? और सीधी सी बात है, India largest vernacular learning platform है। और मेरा मानना तो यह है कि अगर आप साइंस भी पढ़ना चाह रहे हैं, मुझसे मुझसे चाहते हैं कि सर मैं पॉलिटी भी आपसे पढ़ना चाहता हूं डिटेल में, मैं आपसे करंट अफेयर और जीके भी चाह रहा हूं गुरुजी पढ़ना, तो सर आपको ना एक काम करना पड़ेगा। फिर ऐसा करिए कि आप महापैक का आनंद उठाइए। आप सबसे बढ़िया एक काम करिए, आप महापैक का आनंद उठाइए सर। ये जो आपका महापैक है ना, ये देख रहे हैं ना महापैक वाई आठ सौ अड़तीस का लेकर महापैक, जिसमें आपको सारी चीज़ें एक साथ मिल जाएंगी, सारी बैच आपको एक साथ मिल जाएंगे। और उसकी प्राइस भी मैं आपको बता देता हूं। अब आप ये मत कहिए गुरुजी प्रचार कर, प्रचार नहीं कर रहे हैं बाबू, सीधा आपके लिए एक सोल्यूशन बता रहे हैं जिससे आपको आसान हो चीज़ें। स्टेट एग्जाम पे जाकर एक काम करिएगा, बहुत कुछ नहीं करना है, बिहार महापैक ले लीजिए, सबसे बेहतरीन है। देखिए BSSC inter level ten plus two आपको आराम से मिल जाएगा, साथ में और भी दूसरे बैचेस में मिल जाएगा, और दूसरे बैचेस में मैं आपको देखूंगा अलग अलग सब्जेक्ट के साथ, डिटेल में थ्योरी मिलेगी सर, मज़ा आ जाएगा एक एक चीज़ को। वैसे वहाँ पे आपको मैं एक आध क्वेश्चन जीके का भी पढ़ा रहा हूँ, वैसे एक आध बहुत सारे सवाल थे, जैसे एक सवाल मैंने पूछ लिया, जैसे आपसे कह दिया कि बताइए अल्बर्ट हॉल म्यूजियम कहाँ बनाया गया है, अल्बर्ट हॉल म्यूजियम कहाँ प्रेजेंट है, ये संग्रहालय कहाँ पाया जाता है, तो आपका जो है तो भैया ये तो बड़ा है, हैवी सवाल है, ठीक है। तो इस तरीके से आपका बिहार महापैक है सर। यहाँ पर आप प्राइस कर लेकर घबराएंगे नहीं, घबराएंगे नहीं। अगर आप चाहते हैं ये ना लगे तो सीधी सी बात है, आपको बाय नाउ पे क्लिक करके यहाँ पर कूपन कोड डालना पड़ेगा, और आपको पता है कि कूपन कोड क्या है हमारा, वाई है, वाई आठ सौ अड़तीस, ठीक है, वाई आठ सौ अड़तीस ये आपका कूपन कोड है, जिससे कि मैं नहीं चाहता कि आप नुकसान हो आपका, प्लीज़ बहुत ज़्यादा मेहनत से पैसा आते हैं, जो चाहता है वही आए, जो नहीं चाहता है वो मत आए, पहली बात, ठीक है। ये उन्हीं के लिए है जिनको सच में एक ईमानदार तरीके से तैयारी करनी है, पढ़ाई करनी है, ठीक है। तो ज़रूर आप मिलिए मुझसे, यहाँ पर भी आप सबसे अच्छा रहेगा आपको बिहार महापैक, जिसमें आपको सारे बैचेज एक साथ मिल जाएंगे। बहुत कम, ये तो आपका कुछ भी नहीं, इससे बहुत कम चल रहा है, स्पेशल ऑफर के साथ चल रहा है। और उम्मीद करूंगा कि स्पेशल ऑफर का मतलब होता है केवल रात के बारह बजे तक। तो जो भी हमारे विद्यार्थी जुड़ना चाहता है जुड़ जाए, ठीक है। और सर अभी तो कुछ भी नहीं, अभी तो मैंने शुरू भी नहीं किया यहाँ पे, अभी तो क्वेश्चन बहुत सारे मिलेंगे आपको, ठीक है। चलिए, तो अभी आपकी क्लास होगी सात सात बजे आपके डीके सर की, आप लोग उसमें जाइए, आराम से क्लास लीजिए। और उम्मीद करिए कि साइंस की क्लास भी सब तक पहुंचाने का काम भी करिए। तो शेयर सेशन जरूर करना है।
आपको सेशन को शेयर जरूर करना है, ठीक है, सेशन को शेयर जरूर करना है, लाइक करना है, ठीक है। और बाद में आपको यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब, कमेंट, शेयर और लाइक दोनों करिएगा। कमेंट सभी लोग करिएगा, मैं देखना चाहता हूँ कितने लोगों को यह क्लास कैसी लगी, क्या हुआ, ठीक है। चलिए, thank you so much to all, take care, bye bye, जय हिंद टू ऑल जी, थैंक यू।